हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब क्लास में। मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ जीके के कुछ इम्पॉर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग सवाल और उसके जवाब, जो आपको पता होना बहुत ही ज़रूरी है। और हाँ, वीडियो के एंड में आप ज़रूर बताना कि आपने 10 में से कितने क्वेश्चंस का जवाब सही दिया है। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, ऐसा कौन सा फूल है जिसका वजन 10 किलोग्राम तक होता है? तो आप लोग जल्दी से आंसर करें इसका। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है रेफ्लेसिया। ये दुनिया का सबसे बड़ा फूल है जो दक्षिण पूर्वी एशिया के जंगलों में पाया जाता है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसा कौन सा पक्षी है जो कभी घोंसला नहीं बनाता है? तो आप लोग जल्दी से इसका आंसर करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है कोयल। तो दोस्तों, कोयल एक ऐसा पक्षी है जो अपना घोंसला नहीं बनाता है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, शक्कर यानी कि चीनी की खोज किस देश में हुई थी? तो आप लोग इसका आंसर करें जल्दी से। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है भारत में। हाँ दोस्तों, चीनी की खोज हमारे भारत में ही की गई थी। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसा कौन सा जानवर है जो जूता पहनकर सोता है? तो आप लोग ना इसका आंसर करें जल्दी से। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है घोड़ा। दोस्तों, घोड़ा अपने नाल को पहनकर सोता है, इसीलिए कहा जाता है कि घोड़ा एक ऐसा जानवर है जो अपना जूता पहनकर सोता है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य के लोग सांप के तेल से सब्जी बनाते हैं? अगर आपको इसका आंसर पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है सिक्किम राज्य के मेरा गांव के लोग। तो यहाँ के लोग सांप के तेल से सब्जी बनाते हैं। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में किस नदी का पानी सबसे गर्म होता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है नील नदी का पानी। हाँ फ्रेंड्स, विश्व में सबसे गर्म नील नदी का पानी ही होता है। तो चलिए अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में पांच सूर्य दिखाई देते हैं? तो आप लोग आंसर आंसर करें इसका जल्दी से।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर है सिंग नाइट चू। ये चीन का एक शहर है जहाँ पे पांच सूर्य दिखाई देते हैं। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सब्जी को खाने से दांत साफ हो जाता है? जल्दी से आप लोग इसका आंसर करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है पपीते की सब्जी। तो दोस्तों, पपीते की सब्जी खाने से दांत साफ हो जाता है। अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के लोग सांप खाते हैं? आपको शायद इसका आंसर पता भी होगा। अगर पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है चीन। तो दोस्तों, चीन के लोग सांप, चमगादड़, कुत्ते, बिल्ली सभी को खाते हैं, जिसका नतीजा आप लोग कोरोना वायरस को देख ही रहे हैं, जो पूरी दुनिया के लिए संकट का विषय बन चुका है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मच्छर की उम्र कितनी होती है? अगर आपको इसका आंसर पता है तो ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है चौदह से छप्पन दिन। हाँ फ्रेंड्स, ये जो मच्छर है ना, वो चौदह से छप्पन दिन तक ज़िंदा रहता है। मैं आपके लिए एक क्वेश्चन लेके आई हूँ जिसका जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। जो भी इसका जवाब सही देगा मैं उसका नाम अगले वीडियो में अनाउंस करूँगी। तो ये क्वेश्चन है, भारत में किस राज्य में सबसे ज़्यादा मंदिर है? तो आप लोग इसका जवाब नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें। फ्रेंड्स, अगर आपको ये क्लास थोड़ी सी भी यूजफुल एंड हेल्पफुल लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन को जरूर दबाना, ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके।
तो हम लोग फिर मिलते हैं अपनी।
अगली वीडियो में ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching.